कि वो एक मूर्ख बच्चा है इतना मूर्ख लड़का है वो वो कहता कि कृष्ण उसके साथ पढ़ता उसके स्टा से मुझे बहुत बोलेगा मैंदा नहीं भगवाल के उसके साथ पढ़ेंगे मरिद वरिंदाबन में उसको बहुत डाटा था नमस्कार स्वा किताब सभी का तीन का तरकश आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ पुनीत मिश्टा चलिए खबरों की करेंगे शुरुआत और सबसे पहले सीम डॉक्टर मुहन यादव की बात जिनका चितरकूट का दौरा आज दूसरा दिन रहा और सीम यादव इस दौरान अनों के अंदाज में नज़र आए सीम ने पहले बच्चों को खिलाओने दिलाए इस दौरान वे यूपी आई जिक्रिमेंट करते नज़र आए वहीं इस दौरान मंदिर में परिक्रमा के दौरान सीम यादव जब गुज़र रहे थे राज़ते में चाए की दुकान चलाने वाली एक महिला ने सीम को चाए पर आमंत्रित खटिया तो फिर वहीं सीम ने चाए की दुकान पर जाकर खुद चाए बनाई और फिर अपने सहियोग्यों को भी चाए पिला एक एक तस्वीर आपको दिखाते हैं हम देखिए जब सीम डाटर मोहन यादा हो यहां पर पर परिक्रमा कर रहे थे तब यहां पर एक महिला जो चाए की दुकान का संचालन करती हैं उन्होंने मुक्य मंतरी को चाए के लिए मंतरित किया तो मुक्य मंतरी पहुचे भी और ना केबल चाए पी बलकि चाए वो खुद बनाने लगे चाय बनाई अध्रक वाली चाय बनाई अपने साथियों को पिलाई परक्रमा कर रहे थे छोटे छोटे फच्चों से भी मिले उनसे उनका परिशे पूछा नाम पूछा क्या लेने आए हो क्या खरीदारी करनी है और वो सारा सामान दिलाया भी यहां पर देखिए और पूजा पार्ट का सामान भी जो है वो भी उन्होंने लिया और पेमिंट यूपी आई से किया और एक संदीश दिया यूपी आई से पेमिंट करना है और लुकल फॉर वोकल का जो नारा प्रदान मंत्री मोदी ने दिया है उसको भी हमें आके बढ़ाना है सीम जोक्टर मोहन यादव सतना की दोरे पर ने इस दोरान आवासी विद्या पीठ में पहुंचे बच्चों से मुलाकात की बच्चों के साथ भोजन किया सीम को चांदी का मुकुट और गदा इस मौके पर भीट किया गया